बड़ी के नेताजी फूल बाजार में रविवार की रात को करीब दो बचे अचानक आग लगने से परिसर में हड़कम भज गया आग से 14-15 दुकान ने चल गई और उनमें रखा सामान पोरी तरह से जल कर खाख हो गया दुकानों में रखे प्लास्टिक के क्रेट, रैक और फूल रखने वाले टोक ने वशेड के कारण आग ने कुछी देर पे टांड बचा दिया परिसर के लोगों ने तुरंती इसकी जानकारी अगनी शमन विभाग को दी गटना स्थल पर पहुचे अगनी शमन की तीन गाडियों ने आग पर काबू पाया आग पर जल काबू री पाया गया तो बड़ा नुकसान हो सकता था वैसे आग से व्यापार्यों का सामान और दुकान जल्ले से उन्हें काफी नुकसान होने की जानकारी मिली है व्यापार्यों की अनुसार मार्केट में सुबह 4 बजे से फोलों की आवक शुरू हो जाती है बड़ी संख्या में माल लेकर आने वाली गाडिया यहाँ पर खड़ी रहती है वही सुबह 5 बजे से ग्रहा काने लगते हैं इस दोरान मार्केट में जम कर फिड रहती है ऐसे समय इस तरह की दुर्गट न होती तो जन्हान से इनकार नहीं क्या जा सकता था आख लगने के कारण सुमवार को मार्केट के व्यापार पर भी काफी असर पड़ा है कैमरा पस्तन राजकुमार मोहट के साथ अभिशेक पांसी की रिपोर्ट